हेलो गाइस, आज हम लोग फिर से बात करेंगे वीकली वाले जिस STOCK को मैं हर वीक पे एक वीक के लिए इस पे तेज़ी देखता हूँ और पॉसिबिलिटीज़ रहती है कि तेज़ी आने वाली है। वैसे STOCK को मैं आपके पास प्रेजेंट करता हूँ और वो कहीं ना कहीं आपको तेज़ दिखता भी है। बट पिछले वाले जिस STOCK के बारे में हमने चर्चा किया था वो STOCK था मारुति सुजुकी का। तो चलिए सबसे पहले उस STOCK को देख लेता हूँ कि उस STOCK ने कैसा परफॉर्मेंस किया इस वीक पे। और उसके बाद मैं आज जिस STOCK को रखा हूँ डेफिनेटली वो STOCK आपको एक अच्छा खासा मोमेंटम दे सकता है, क्योंकि देखिए ये STOCK एक पैटर्न्स को ब्रेकआउट किया है, इसे फ्लैग पैटर्न्स भी कह सकते हैं। और इस पैटर्न्स को इसने ज़बरदस्त वॉल्यूम के साथ फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन पे ऊपर की तरफ ब्लीच किया। तो यहाँ से ये STOCK आपको तेज़ दिख सकता है। ये इसका 52 वीक हाई भी एक तरीके से मान सकते हैं ईयर टिल डेट तक का, कि इस STOCK ने ऊपर की तरफ दो सौ चौरासी रुपये का जो लेवल था उसे इसने ब्लीच किया काफ़ी वॉल्यूम के साथ। एमएसीडी में भी ये इंडिकेटर इंडिकेटर है एमएसीडी, मैकडी आप बोल सकते हैं, जो भी बोलिए, उस इंडिकेटर में भी आप देखिएगा तो क्रॉसओवर जनरेट हुई है और जिससे आपको पता चलेगा कि इस STOCK पे एक तेज़ी की उम्मीद है। साथ ही खबर भी है, तो सारी चीज़ें मैं दिखाऊंगा, लेकिन सबसे पहले मैं मारुति सुजुकी का STOCK आपके पास रखना चाहता हूँ। पाँच दिनों में क्या हरकत हुई उसे देखना चाहूँगा, उसके बाद आगे बढ़ूँगा। देखिए नेक्स्ट वीक को, पिछले वीक को जो मैंने आपके पास प्रेजेंट किया था वो था कौन सा STOCK, वो था मारुति सुजुकी का STOCK. और मारुति सुजुकी देखिए मंडे को ओपन होता है और ओपन होते ही डाउन साइड रहता है लगभग सेवेंटी टू हंड्रेड एट्टी नाइन, मतलब सेवेंटी थ्री हंड्रेड के आसपास में, सेवन थाउजेंड थ्री हंड्रेड के आसपास में ये STOCK था, सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड फोर्टी के आसपास में तब मैंने इसे आपके सामने प्रेजेंट किया था। STOCK पे पूरे वीक पे जो मोमेंटम आई है उस मोमेंटम को अगर हम लोग देखेंगे ध्यान से तो STOCK नीचे सेवेंटी वन हंड्रेड फोर्टी के आसपास में नीचे लो बनाता है और दो बार ये लो बनता है सेवेंटी वन हंड्रेड फोर्टी के आसपास में। उसके बाद STOCK में फिर से एक बार तेज़ी भी आती है जो आपके ओवरऑल कॉस्ट टू कॉस्ट पे चला जाता है, लेकिन क्लोज होते होते ये STOCK आपको प्रॉफिट नहीं देता है, सौ पचास पॉइंट का लॉस ही होता है। बट ओवरऑल अगर देखा जाए तो बहुत ज़्यादा टेंशन वाली बात नहीं थी, क्योंकि देखिए हर STOCK आपको परफॉर्म करेगा ऐसा नहीं है, साथ ही मार्केट का कंडीशन भी डिपेंड करता है। तो आपने देखा होगा किस हिसाब से वॉलेटिलिटी थी इंडेक्स पे, लेकिन निफ्टी फिफ्टी का इंडेक्स जो है वो रिलायंस इंडस्ट्री अकेले अपने दमसम पे उस इंडेक्स को ऊपर तक ले गई। और बाकी जो एनालिस्ट थे उनका भी ये कहना था कि निफ्टी पे जो भी अभी मोमेंटम आ रही है उस मोमेंटम को हम लोग श्योर शॉट नहीं कहेंगे, क्योंकि ये एक तरफा रैली है और वो सिर्फ और सिर्फ रिलायंस इंडस्ट्री के लिए है। रिलायंस इंडस्ट्री के लिए इंडेक्स क्या हो जा रहा four thou eleven thousand five hundred के आसपास तक गया था। तो आपने देखा कि मारुति सुजुकी ने आपको प्रॉफिट निकाल के नहीं दिया। बट IT sector अभी काफ़ी तेज़ है और IT sector की वो कंपनी है। तो चलिए मैं सबसे पहले कंपनी की थोड़ी सी डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा और उसके बाद मैं बात करूंगा। देखिए, सबसे पहला STOCK का नाम है विप्रो लिमिटेड। मैं ऐसे STOCK लाता हूं जो कि निफ्टी फिफ्टी के STOCK हों और उन्हीं स्टॉक्स पे मैं ज़्यादा फोकस करता हूं कि जो भी शॉर्ट टर्म पोजीशन बनाई जाए वो ऐसे STOCK पे बनाई जाए जिस पे ऐसा ना हो कि पैसे बहुत ज़्यादा फंस जाए, अचानक से धड़ाम से गिर जाए, ऐसा नहीं हो सकता इन सभी स्टॉक्स में। Wipro limited flagship company Azim Premji group की और 1945 की आपको पता ही है। The Wipro limited is the first P C M M level five and S C I C M M level five certificate I T services company globally. सोच के देखिए, Wipro provides comprehensive I T solutions and services including system integration on information system outsourcing, उसके बाद package implementation, software application development and maintenance. ये वजह है IT sector की चलने की। आपको पता है कि जिस हिसाब से जो एप्लीकेशंस बैन हो रहे हैं और एप्लीकेशंस बैन होने की वजह से आपको सीधे-सीधे इन सभी कंपनी मैं, मैंने बहुत सारे IT company के यहाँ पे रिव्यू किया है और ये जो एप्लीकेशन मेंटेनेंस डेवलपमेंट और मेंटेनेंस करती है ऐसी कंपनियों पे तेज़ी आना संभव है। आ, इसके आगे हम लोग बात करेंगे तो मेंटेनेंस के साथ साथ research and development services to corporation globally, सिर्फ इंडिया की नहीं है। In the Indian market Wipro is the leader in providing IT solution and services for the corporate segment in India, offering system integration, network integration, software solutions, IT services. ठीक है, इतनी सारी चीज़ें हैं। तो मैं बहुत ज़्यादा डिटेल्स पे बात और करूं या ना करूं, ये वीडियो पे ज़रूर हमें बताइएगा, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि काफ़ी लोग इससे बोर होते हैं शायद। तो हमें फीडबैक चाहिए, तब मैं आपको और भी डिटेल्स वाली वीडियो प्रोवाइड करवाने की कोशिश करूंगा। जिस भी STOCK को लाऊंगा उसकी डिटेल्स और भी ज़्यादा देने की कोशिश करूंगा, क्योंकि टाइम के बाउंडेशन के हिसाब से वीडियो बनाया जाता है और उस टाइम पे मुझे सारी चीज़ें इंक्लूड करनी पड़ती है। देखिए फंडामेंटल्स की एक झलक देख लीजिए, दो डेढ़ लाख करोड़ से ऊपर की मार्केट कैप है।
Return on capital employed, return on equity सब अच्छे हैं, डिविडेंड पेयर है, सेल्स ग्रोथ है, डेड नहीं है कंपनी का, फेस वैल्यू टू रुपीज़ की है, प्रमोटर्स की सॉलिड होल्डिंग है और इसका इंट्रेंसिक वैल्यू देखिए पंद्रह सौ रुपये के आसपास में दिख रहा। मैं ये नहीं कहता हूँ कि पंद्रह सौ तक चला जाएगा, बट देखिए इंट्रेंसिक वैल्यू कितनी ज़बरदस्त है। इसने एक ज़बरदस्त ब्रेकआउट दिया, ये ब्रेकआउट एक साल के चार्ट पैटर्न पे है और अगर इस STOCK पे मंडे को आपको थोड़ी सी ज़्यादा तेज़ खुले तो थोड़ा सा वेट एंड वॉच कीजिए। मैं आपको बताता हूँ, सबसे पहला जो सपोर्ट लेवल होगा वो 282 का होगा और उसके बाद अगर ये STOCK नीचे आता है तो नेक्स्ट जो इसका सपोर्टिंग जोन होगा वो 272 का होगा, मतलब 10-10 पॉइंट नीचे। अभी 292 पे है, 282 पे एक सपोर्ट और दूसरा 272 पे सपोर्ट, ये दो सपोर्ट से नीचे आप नहीं आ, इसे वेट कीजिएगा। अभी आप इन दोनों सपोर्ट लेवल के जितना नज़दीक आप खरीद पाएंगे आपका स्टॉप लॉस उतना छोटा होगा। तो आपका स्टॉप लॉस छोटा होगा तो आपके लॉस होने के चांसेस कम होंगे और प्रॉफिट होने के चांसेस ज़्यादा हो जाएंगे। ये आप अपने हिसाब से वॉच लिस्ट पे लगा के इसको डिज़ाइन कीजिएगा पूरे वीक के लिए, सिर्फ एक से दो दिनों के लिए नहीं, पूरे वीक के लिए इस STOCK को देखिएगा जो भी STOCK लाता हूँ। पहली चीज़। दूसरी चीज़ देखिए, जो भी अनुमान लगाया जाता है, जो भी इंडिकेटर्स है, जो भी टूल्स है, जो भी हमारे पास STOCK मार्केट को देखने के लिए सब सभी लोगों के लिए, चाहे वो बड़े एनालिस्ट हो, छोटे हैं, वो अभी स्टार्टिंग किए हो, सभी के लिए जो टूल्स मौजूद हैं वो सिर्फ आपको पॉसिबिलिटी बताती है। पॉसिबिलिटी ऐसा हो सकता है, प्रोबेबिलिटी है, चांसेस है, हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं रहता। हंड्रेड परसेंट श्योर रहने से कोई भी एक डेस्कटॉप या लैपटॉप लेके STOCK मार्केट पे ट्रेडिंग करके दो इंडिकेटर को अच्छी तरीके से और वो ट्रेडिंग करके अच्छे पैसे बना सकता। फिर इंडिया की मैक्सिमम जनरेशन STOCK मार्केट पे आके पैसे बनाएंगे। ये पॉसिबिलिटी है कि ये STOCK यहाँ से एक अच्छा मोमेंटम कर सकता। अगर आपकी एक्यूरेसी 75 परसेंट है तो भी बहुत अच्छा है। Nobody is hundred percent perfect in the prediction of the stock market. कोई भी एक सौ परसेंट परसेंट एक सौ परसेंट सही नहीं हो सकता। ये कोई टूल्स ही नहीं बना, कोई इंडिकेटर्स नहीं बना है आज तक जो कि ये पूरी तरीके से आपको श्योर शॉर्ट कर दे। कोई भी पैटर्न्स नहीं है जिसका ब्रेकआउट होने से, लेकिन पॉसिबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा रहती है। दस में से अगर सात भी कॉल, आठ भी कॉल आपके हिट हो गए जो कि टारगेट ना हो, कम से कम स्टॉप लॉस ना हो, आपको प्रॉफिट हो तो बहुत अच्छा रिजल्ट है। तो कहीं ना कहीं आ, का, पिछले वीक का जो डेटा था मारुति सुजुकी का, वो आपको ओवरऑल लॉस नहीं दिया। और इस वीक के लिए आप विप्रो लिमिटेड का ज़रूर अपने वॉच लिस्ट पे लगाइए और देखिए पूरे वीक में क्या है, टू एट्टी टू और टू सेवेंटी टू को तोड़ता है या नहीं तोड़ता है। यहाँ से बीस पॉइंट के नीचे ज़बरदस्त सपोर्ट, ऊपर जाने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं।
मैं आपको पाँच यहाँ पे देखिए मैक्सिमम चार्ट पैटर्न लगा रहा हूँ और इस चार्ट पैटर्न पे इसका नेक्स्ट हर्डल है, नेक्स्ट हर्डल है जो कि इसका लाइफ टाइम हाई है और ये लाइफ टाइम हाई कितना है तो 300 के आसपास में 298 का ये हर्डल है, 298 का, सॉरी 2298 हो गया, ये 298 का ऊपर पे एक पाँच साल का चार्ट पैटर्न है। मैं आपको यहाँ से दिखाता हूँ इस चीज़ को, एक मिनट। देखिए यहाँ पे 298 का ये जो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, ये 298 का इनका मैक्सिमम हाई था यहाँ पे रिसेंट अगर देखेंगे तो, और इसका लाइफ टाइम हाई अगर बात करेंगे तो लाइफ टाइम हाई कितने का है तो यहाँ पे आपको नज़र आएगा लगभग 300, 300 के आसपास में ही है, 380, 380। जी हाँ, स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं 334 का लाइफ टाइम हाई है, जो कि मुझे ये STOCK जाता दिख रहा है। एक हर्डल 298 के आसपास में है और ये देखिए 298 तो सपोर्ट लेवल्स काम करते हैं, आपको वॉच करना होगा क्लोजली। 298.45 के बाद ये STOCK नीचे डाउन साइड आया। हाई कितने का था, दो सौ अंठानवे रुपये का ही हाई था। तो ये लेवल क्रॉस करते ही ये STOCK 340 के आसपास में जाता दिखेगा। तो याद रखिए और वॉच लिस्ट पे ज़रूर रखिए विप्रो लिमिटेड को नेक्स्ट वीक के लिए। धमाल हो सकता है इस STOCK पे, बट फिर भी मैं एक चीज़ कहूँगा, ट्रेडिंग अपने हिसाब से कीजिएगा, किसी के कहने पे नहीं, किसी के आ, आ, बोलने पे नहीं। ट्रेडिंग कीजिए अपने हिसाब से, आपको करनी है नहीं करनी है ये आपका डिसीजन होगा। इसमें जो भी प्रॉफिट लॉस होगा वो आपका खुद का होगा, किसी और का नहीं होगा। इसीलिए ध्यान से ट्रेड करना है, पूरे वीक के लिए देखना है, अपने स्टडी को पूरी करने के बाद ही STOCK पे बनिएगा। ठीक है, मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, thank you.